मायका के प्रखंड के प्रेम नगर में एक किराय के माकान पर जहां एक नन्व 19-20 बच्चों को परवरिश कर रही है वे आसाहाई बच्चे हैं जिनके माबाप उन्हें पढ़ा लिखा नहीं सकते हैं अब क्या सोच करके इन बच्चों के लिए या तो फिर इनकी परवरिश करने की सोचे हैं गरीब लोगों के लिए कहीं से कोई उपाय नहीं है उनको देखकर मुझको दिल में यहीं लगा कि उनके लिए कुछ करना है सत्राश बच्चों से सुरू किये थे लेकिन जब वहां से उन गरीब बच्चों के लिए कुछ करने के लिए हमको स्वतंत्रता नहीं थे सुसाइटी में तो रहके आगया पालन कब्रत लेने के कारण से हमको अपना ट्रांसपर जब दिया जाएगा तो हमको जाना ही पड़ेगा किसी के हाथ में काम छोड़के जाना पड़ेगा अगर उस प्रकार के लोग नहीं मिले जो कि इस काम इस प्रकार की काम को पर इंट्रे जो जानते हैं बच्चों की कहानिया सुनते हैं फड़ा बहुत दोनेशन अपना जितना सकती है उसके नुसार देने वाले काम से हम लग रूखा सुखा बच्चे लग खाते पीते हैं लेकिन उसी से संतुस्त रहते हैं पांच सल गुजरगे अभी छटवा पांच साल में हम सब छटवा जगा बदल चुके हैं और उन स्थानों में वही होता है कि हम स्वतंतर रूप से अपनी काम को नहीं चला पा रहें कारण घाड़े के घर में तो मालिक की चानुसार नहीं चले तो भी नहीं बनता मैं चाहती हूँ इन्हें सरकारी अनुदान मिले और सरकारी अनुदान मिलने से इन्हें इस्थाई जगह मिल पाएगा इसके लिए पीसी साहाब को आवेदन दिया गया है और आप सभी जो भी इस वीडियो को देखेंगे उन सभी से मैं अपील करती हूँ कि इन आसाहे बच करने के लिए शक्षम है वे 809244 1301 पर पोल करके सिस्टर कोलोरा धान को संपर्क करें और सहयोग करें मैं हूँ निर्मला राचे जार्खन से इंडिया अनहट के लिए